Bangladesh में ट्विटर ने इस्कॉन का अकाउंट Suspend कर दिया है और इस घटना के बाद से इस्कॉन के अधिकारी काफ़ी नाराज़ हैं और हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए कोलकाता इस्कॉन के जो प्रवक्ता हैं राधा रमन दास, वो मौजूद हैं। पूरी घटना बताएं, ये कब से हुआ है, कितने अकाउंट Suspend किए गए हैं?
ट्विटर का Bangladesh का जो अकाउंट है, सबसे पहले उसको Suspend किया, फिर और भी जो हिंदू यूनिटी और का, का, काफ़ी जो हैंडल्स थे, जो भयंकर नरसंहार हुआ है Bangladesh में, उसको दुनिया तक पहुंचा रहे थे, उन सभी का अकाउंट Suspend कर दिया। कर, मेरे, मेरे जो नज़र में आया तीन चार हैंडल्स जो Suspend हो चुके हैं। और हम लोग भी उसके माध्यम से बहुत सारी जानकारियाँ प्राप्त हो रही थी, दुनिया को प्राप्त हो रही थी। तो उन लोगों ने तो वहाँ पर लोगों का की हत्या, नरसंहार किया, लेकिन ट्विटर ने ये Suspend करके उन लोगों की आवाज़ की हत्या की है।
तो ये क्यों किया है ट्विटर ने, कुछ समझ में आ रहा है आपको?
ये ट्विटर ही बता सकता है।
आप लोग बात करने वाले हैं ट्विटर से, कुछ लेटर या कुछ चिट्ठी?
ट्विटर का तो हमें ये फ़ोन नंबर भी पता नहीं, क्योंकि हम लोग पता करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आपके माध्यम से अगर उनके अधिकारी सुन रहे हैं तो ये बहुत बड़ी, बहुत बड़ा, बहुत, बहुत ही अन्याय है, अन्यायपूर्वक है, क्योंकि वो लोग जो डरे हुए हैं अपने घरों में हैं। हमें पता चला है कि मीडिया उडिया का वहाँ जाना अभी संभव नहीं हो पा रहा है मीडिया को भी। तो इस हैंडल से क्या होता है कि जो भी आवाज़ है एटलीस्ट दुनिया तक तो पहुंचनी चाहिए। उसको अगर हम दफना देंगे तो जो भी लोग हैं, जो ऑलरेडी बहुत सारे लोग सफ़र हो चुके हैं, तो उनके साथ बहुत बड़ा अन्याय होगा।
अभी क्या रिपोर्ट आ रही है Bangladesh से? इस्कॉन के जो आपके अधिकारी हैं या जो वर्कर्स हैं, उनकी क्या स्थिति है, मनस्थिति क्या है?
मनोस्थिति तो बहुत वो लोग डरे हुए हैं, लेकिन एक सुख की खबर ये है, शांति की, कि कल से थोड़ा जो ये हिंसा थी वो रुका हुआ है। आ, मैं दो तीन मंदिर के वहाँ के अध्यक्ष से बात किया तो बोले हैं कि हाँ अभी इसका असर दिख रहा है, अभी उस तरह की कोई खबर नहीं आई मारने की। और गवर्नमेंट ने भी वो एक्शन ले रही है। कल उन्होंने काफ़ी पुलिस ऑफिसर जिस एरिया में हिंसा हुई थी उनका तबादला हुआ है। चार सौ से भी ज़्यादा जो मैं सुना कि एफ I R file हुई है। तो एक्शन ले रही है गवर्नमेंट। और जो लोगों का घर जल गया था और उनके सामान को लूट के ले गए थे, तो सरकार ने, Bangladesh के सरकार ने बोला है कि उनको कंपनसेशन मिलेगा। हम इसका स्वागत करते हैं।
बाहरी ओर से भी, दूसरे देशों से भी आवाज़ उठ रही है, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से भी आवाज़ उठ रही है। आप लोग भी विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और तेईस तारीख को बड़ा विरोध प्रदर्शन है।
सैटरडे को हमने यूनाइटेड नेशन में चिट्ठी लिखी थी, उनको तीन दिन लगा उसका जवाब देने के लिए। सोमवार को उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है। हम तो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जनरल सेक्रेटरी यूनाइटेड स्टेट इसके ऊपर में बोलें, क्योंकि ये इतनी बड़ी घटना हो गई है, ये बहुत बड़ा नरसंहार है। और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, उनकी सरकार ने भी आज सवेरे उन्होंने स्टेटमेंट दिया है, तो ये भी हम इसका स्वागत करते हैं। तो अभी धीरे धीरे देख रहे हैं कि दुनिया के जो लोग हैं देश जाग रहे हैं। लेकिन मेरा यही प्रश्न है कि तेरह अक्टूबर से ये हो रहा था, जब जब भी अगर एक व्यक्ति की मृत्यु होती है, अगर पूरा संसार आ जाता है, खड़ा हो जाता है, तो बहुत बल मिलता है। Bangladesh की सरकार तो राइट स्टेप ले ही रही थी, लेकिन जब पूरी दुनिया उनके साथ खड़ी होती तो Bangladesh सरकार को भी हिम्मत मिलती इन उग्रवादियों के खिलाफ लड़ने के लिए। और जो लोग वहाँ पर सफ़र कर रहे हैं, जो लोग मारे जा रहे हैं, और उनके परिजन को एटलीस्ट एक दिलासा मिलता कि दुनिया की नज़र हम पर है, और जो लोग ये कार्य कर रहे हैं वो भी डरते कि हमें इसको बंद करना चाहिए।
और बड़ा एक प्रोटेस्ट आपका होने वाला है।
हम ऑलरेडी पूरे दुनिया में प्रोटेस्ट हो रहा है, जितने भी इस्कॉन के मंदिर है, बहुत लोगों ने व्रत भी रखा हुआ है क्योंकि बहुत सारे हमारे भक्त मारे गए हैं। बहुत ही मतलब मैं आपको डिस्क्राइब भी नहीं कर सकता, एक्चुअली दुनिया नहीं जानती है। मैं खुद बहुत डिस्टर्ब हो गया हूँ ये जो वीडियोज़ और जो भेज रहे हैं, आप देख भी नहीं सकेंगे कुछ वीडियो पूरा। और दस दस साल के बच्चियों का रेप भी हुआ है, छोटे छोटे पाँच साल तीन साल के बच्चे भी मारे गए हैं, तो बहुत ही दर्दनाक है। मैं कल एक लाइव टीवी शो में मैं अपने आंसू कंटेन नहीं कर पाया, तो मैं, मैं भी मतलब बहुत डिस्टर्ब हूँ। लेकिन मेरा यही कहना है कि एटलीस्ट दुनिया को इसके ऊपर में आवाज़ उठानी चाहिए। इसीलिए इस्कॉन के सा, सारे मंदिर जो डेढ़ सौ देशों में हमारे सात सौ मंदिर हैं, वहाँ पर तेईस तारीख को हमने दिन भर का प्रोटेस्ट रखा है।
बिल्कुल 23 तारीख को सारा दिन प्रोटेस्ट रहेगा इस्कॉन की ओर से। और ट्विटर ने जिस तरीके से Bangladesh में इस्कॉन का अकाउंट Suspend किया है उससे भी काफी नाराज हैं इस्कॉन के अधिकारी। कैमरामैन तापस बेरी के साथ अनुपम मिश्र, आज तक, कोलकाता।